थो हमको जैसा मिलता था हम उची साब से भीज़तेते कर जाष आज बात करने वाले हैं कलप्रिश के बारे में तो कलप्रिश के बहुत जदा डिमांड आ रही थी लोग पूछ दे कि कहां से भाइ कर सकते हैं तो गाइस तरूब नरसरी फरीदा बाद आ पा सकते हैं आके यहां से बाई कर सकते हैं Google Map location, phone number, description में आपको मिल जाएगा तो आप इनको call कर सकते हैं अगर बाई chance अगर आपको online मंगाना है तो online facility भी आपको मिल जाएगी आप इनको call करके PTM के थुरू पे कर सकते हैं तो detailing बात करेंगे क्या pricing है Plants कैसे तयार होते हैं कैसे care करना है और बहुत सारी चीजे cover करेंगे इस वीडियो में आपको इस वीडियो में आपको देखने के लिए मिलेगा Kalbiksh के seeds भी तो जो की बहुत ही rare होता है जो generally लोगों को नहीं मिलता है नहीं जानते हैं तो सब कुछ के बारे इस डिटेल बात करेंगे आपने इस वीडियो में तो वीडियो को लाज तक दरू देखेगा अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं आप मुझे Twitter पर फॉलो कर सकते हैं आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सते हैं, डिस्क्रिप्शन में देने ने दोनों जगा की डिटेल्स दे दिये, तो गाइस चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, नमस्कार दोस्तों, मैं डक्टर एसस बटोटी है, तरवन नर्शरी फरीदाबाद से, आज हमारे पहल इसका सीड मिल गया, हमें इंपोर्ट करें, मैंने साउथ अपरिका से, यह वाला है, कलपर इसका सीड, और इसका पल्प है, यह शीड पाउडर जिसको बोलते है, यह एडिबल है, यह आप इसको खा सकते हो, इसमें 12-13 एलिमेंट्स होते हैं, जो हमें 17 एलिमेंट्स में से, बहुत ही इसके अच्छी निट्रिटी वैली है, इसको पाउडर को पानी में बिगो रात को, एक चम्मच एक गिलास में, और सुबय उसको चान के पीलो, तो यह ना, और इसका, इसको आप अगर नेट पे देखोगे, आडन सोनिया, फूरूट पाउडर, तो काफी महंगा होता है, और यह एडिबल है, और यह आप खा सकता हूँ, जैसे मैं खा कर दिखाता हूँ, यह वाला ना जी, फिर इसके चीट्स की जैसे हमने यह इसमें, पीट मॉस है, इसमें मैक्शिम जर्मिनेशन होती जी है, सबसे अचा ग्रोइंग मीडिया है, पीट मॉस, लेकिन कल पर इसका यह इसकी स्टेगर्ड होती है, जी जर्मिनेशन, सारे पेड एक साथ नहीं जमते है, हदे कोई पचास के ओल में हमारे एक दो थी, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नो, दस है, बीस परसेंट जर्मिनेशन होती है, तो इसकी मैक्शिम जर्मिनेशन होती है, तो यह घुँ जिए हमको यह हमने डाला था, यह डाला था हमने 14 जुलाई को, अभी 14 आगस्त में भी 6 दिन और है, अभी देखो जी भाई, यह अच्छा ग्रोथ अच्छा बनावागो, यह एक मेने से भी कम की सीलिंग है, इसका नीचे से बेच, कितना सोलिड है, तो लोब यह कहते हैं हमारे पेड़ नहीं चलते तो ग्रोइंग मीडिया का सबसे बड़ा इंपोर्टेंट रोल है अगर मैं इसको ओर्डिनरी कंडिशन्स में ग्रों करता ना सीट को जी यह कम सब रेक डेड़ महिनेम जर्मिनेट होते हैं तो यह जो पीट मॉस है इंपोर्टिट है य इसमें होता जी फास जर्मिनेशन हडर्ड परेशंट होती जूसरे जैसे बेजटेबल शीट्स हैं जो फ्लावरिंग शीट्स है चीजनल वगरा तो इसमें जैसे सिस्टी परशंट मैक्श्मिम बोली है इसमें स्टेकगर होती जैसे कोई आज हम गया कोई दस दिन बाद गो तीस में से च्छे गए 24 पशेश दिन का पेड़ यह तो इसमें लगाया ना जी यह पतों की खाद 80 पर्शंट पतों खाद है 20 पर्शंट में मिट्टी है और लगाने के लिका और यह मैंने इसलिए लगाया है देखो ताकि मैं अपने भेजू यह ओनलाइन मेंने सेल करने है तो चोटे पेड़िश ही जा सकते है बड़े नहीं जा सकते हैं तो इसलिए हम इसको पुराने बेट परेगे 200 रुपे में 300 रुपे में पानसो रुपे में घर तक पहुंचने तक की गारंटी उसके बाद मेरी गारंटी नहीं अगर अगर फट गया पे टूट गया तो रिपलेस्मेंट दे दूँगा उसके बाद की कोई गरंटी कोरियर में स्पीड पोस्ट में तो आजकल बहुत लेट हो रहा है क्रोना की वज़े से मैंने भेजे हैं ये पिछले साग पिछले मैंने मंडे टूजडे को भेज रहे हैं या फेर मिट्टी के साथ इसको ऐसे टेप लगा के जी इसको टेप लगा के डबे मैं से टेड़ा करो और कोई भी पेड़ना की एजब यह जब आप यहिए शॉवड़ी में करते लगए को तो यहां से श्धा नीचे से उपर की तरफ इसको खाट और यह जब भी कोई हो क्या बिर्प करते हो तो चिए फोड़ा सान रिहा हो नहीं इसके मिट्टी गील ओगा थो इसके एसके इसको ऐसे दोनों तरफ से अनफॉल्ड करके और फिर इसको लगावने मिट्टी जढ़ने की बिल्कुल जड़ेगी नहीं जी मिट्टी ज़ाड़ दी तो पेड मर जाएगा जी इंटेक्ट होनी चीए बिल्कुल जाएगा और गमले में क्या कुछ डालना और दूसरा एक क्या पर आपको स्टेंप को दबाना नहीं हर पेड का है ना कि यह कलप्रिक्स का ही जनली और दूसरा क्या है जी कलप्रिक्स इतना चोटा सा इसके साथ एक डंडाव लगा देंगे जी और बहुत से लोगों मैंने देखा जी बाल्टी में लगा देंगे पाइप लोई की देंगे इसकी रूट्स तो सारी डेमेज होंगी ना जी तो इसको जरूती नहीं जी अब बचला पैदा होता तो उसको कोई सपोर्ट की जरू थोड़ी नहीं तो दस-पंदरा मिट बाद ही वो तोड़ने लगता जी खड़ा हो जाता हो तो पेड़ अपने आप चलेगा जी तो यह है जिसकी केर करने वाज दूसरा वह यह जी दिसंबर से मार्च इसको पानी नहीं दे ना एक दो बारिस में तो कोई फरक नहीं पड़ता अगर ज्यादा बारिस है तो थोड़ा से को शिफ्ट कर सकते हैं यह बाकि उसके पत्ते अबने आप रोगत हो जाएंगे अब अब आपको कलपिक्ष के प्लांट्स बाइ करना है तो डिस्क्रिप्शन में डिटेल्स दिये हुए है आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा गा आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो जाते होगे लाइक करके जरू जाएगा और फिर मिलते हैं बहुत ही जल्दी नेक्स वीडियो में तब तक के लिए टेक कियर नमस्कार हुआ हुआ हुआप